नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पीसीओडी की दवाइयों के बारे में। तो हम जानेंगे ये बीमारी के बारे में डिटेल में कि ये होने के रीजंस वगैरह क्या है, होता क्या है ये बीमारी के अंदर, फिर उसके Symptoms वगैरह क्या होते हैं, कैसे उसका Diagnosis हो सकता है, कैसे उसका निदान हो सकता है। तो डिटेल में जानेंगे आज के लेक्चर में और सीखेंगे पीसीओडी की दवाइयों के बारे में। तो हम सबसे पहले कवर करेंगे कि पीसीओडी क्या है या फिर PCOS क्या है, Symptoms क्या होते हैं, कौन से रीजन से ये प्रॉब्लम हो सकती है, उसका Diagnosis यानी कि निदान कैसे हो सकता है, ट्रीटमेंट के ऑप्शन क्या है और कौन से अलग अलग Medicine यूज होती है इसको ठीक करने के लिए। तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में, उनकी दवाइयों के बारे में, तो आप Medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप पर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं पीसीओडी की दवाइयों के बारे में। तो सबसे पहले बीमारी के बारे में जान लेते हैं। तो पीसीओडी एक्चुअल में है क्या? तो ये जो है वो महिलाओं के अंदर उनके हार्मोन्स के रिलेटेड एक बीमारी है कि जो रिप्रोडक्टिव एज के अंदर जो महिलाएं होती है, वुमेन्स होती है, उनको होने वाली ये प्रॉब्लम है। स्पेशली जो हार्मोन्स रिलेटेड बीमारी उसको कहा जाता है कि जो हार्मोन्स के अंदर जो चेंजेस होते हैं उसके कारण होने वाला ये एक प्रॉब्लम है। तो उसके अंदर होता क्या है कि जो ओवेरी होती है उसके अंदर मल्टीपल सिस्ट जो है वो डेवलप होते हैं। कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं कि एक तरल पदार्थ से भरी एक ये थैली देख रहे हैं, ये दूसरी वाले, ये तीसरी, ये चौथी है, ऐसे मल्टीपल सिस्ट जो है वो ओवेरीज के अंदर तैयार होती है। फिर यहाँ पे ये डायग्राम के अंदर देखोगे तो भी आपको पता चलेगा कि ये मल्टीपल आपको इमेच्योर फॉलिकल्स देखने को मिलते हैं कि जो आगे जाके सिस्ट के अंदर कन्वर्ट होते हैं और उनकी साइज भी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। और यही सिस्ट जो बनती है और एक से ज़्यादा जब बन जाती है तो उसको हम कहते हैं मल्टीपल सिस्ट, और मल्टीपल सिस्ट को हम दूसरे वर्ड्स में पॉलीसिस्टिक कहते हैं। और ये ओवेरी के अंदर डेवलप होती है, इसके कारण हम उसको पॉलीसिस्टिक ओवेरी कहते हैं। और उसके कारण जो बीमारी होती है उसको हम पॉलीसिस्टिक ओवेरी डिसीज कहते हैं। तो उसके दो अलग अलग नाम है, PCOD and PCOS। तो ये जो है वो कॉमन है महिलाओं के अंदर कि पाँच से दस परसेंट जो महिलाएं होती है वो अफेक्ट होती है वर्ल्ड वाइड, और बारह से जो पैंतालीस ईयर्स की जो एज होती है रिप्रोडक्टिव एज, उनमें ये बीमारी जो है वो उनके अंदर देखने को मिलती है। तो PCOS का जो फुल फॉर्म होता है वो बनता है पॉलीसिस्टिक ओवेरी सिंड्रोम, और पीसीओडी जो है उसका फुल फॉर्म बनता है पॉलीसिस्टिक ओवेरी डिसीज। पर दोनों सेम है या अलग अलग है? तो उसका आंसर ये है कि दोनों सेम नहीं है, दोनों में काफ़ी जो है वो डिफरेंस है। तो यहाँ पे उसका एक डिफरेंस अच्छे से समझ लो आप तो आपको पता चलेगा। तो पीसीओडी क्या है? तो उसके अंदर क्या होता है कि जो सिस्ट बनती है वो काफ़ी कम होती है, लेस सिस्ट होती है, जबकि आप यहाँ पे देखोगे तो दस से ज़्यादा सिस्ट जो है वो देखने को मिलती है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम के अंदर।
फिर ये कंडीशन जो है वो रिवर्स नहीं की जा सकती, जबकि पीसीओडी की कंडीशन जो है वो हम रिवर्स कर सकते हैं दवाइयों वगैरह को यूज़ करके। प्रॉपर जो मेडिकेशन थेरापी होती है उसको यूज़ करके, वो थेरापी को प्रॉपर फॉलो करके उसको रिवर्स किया जा सकता है। जबकि पीसीओएस के अंदर रिवर्स करने के ऑप्शंस बहुत ही कम रहते हैं और उसके कारण फर्टिलिटी के इश्यूज बनते हैं और ये जो है वो पीसीओडी फर्टिलिटी को असर ज़्यादातर नहीं करता। तो ये डिफरेंस है दोनों के बीच में। तो आगे हम समझते हैं Symptoms के बारे में कि पीसीओडी की शुरुआत कहाँ से होती है। तो उसका शुरुआत होता है एक्ने यानी कि पिंपल से। तो जब आपकी रिप्रोडक्टिव एज होती है या फिर कोई भी एज में होते हैं तो शुरुआत होती है पिंपल से। और आप कई बार ऐसा समझते हैं कि कोई स्किन डिसीज वगैरह होती है, आप डर्मेटोलॉजिस्ट को कंसल्ट करते हैं, पर वहाँ से भी आपको ठीक नहीं होता, बार बार ये पिंपल्स होते रहते हैं, एक्ने होते हैं। तो ज़रूरी रहता है कि आप जो है वो गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करें और वो आपका प्रॉपर Diagnosis करते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से स्किन के ऊपर एक्ने या फिर पिंपल्स डेवलप होना शुरू होते हैं। फिर आगे जाके क्या होता है कि आपकी स्किन जो है वो ऑयली होने लगती है और ऑयली स्किन के कारण भी कई बार आपके चेहरे पे पिंपल्स होते हैं, उनके दाग वगैरह पड़ जाते हैं, दाग धब्बे देखने को मिलते हैं। फिर तीसरा Symptoms हम देखें तो आपका मूड जो है वो चेंज होते रहता है, मूड स्विंग्स जैसे होने लगते हैं, एनजाइटी या फिर डिप्रेशन जैसा भी कई बार जो पीसीओडी के जो पेशेंट होते हैं वो फील करते हैं। चौथा Symptoms हम देखें तो जब आपका हार्मोनल टेस्ट किया जाता है तो उसमें पता चलता है कि आपके बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन की मात्रा जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, कि जो नॉर्मल होती है 9 से लेकर पचपन जितनी होती है नैनोग्राम पर डेसीलीटर यूनिट के अंदर, पर इसकी मात्रा जो है वो शरीर में बढ़ती है, जिसको एंड्रोजन हार्मोन भी कहा जाता है। फिर पांचवा हम देखें तो आपका वेट गेन जो है वो होने लगता है, धीरे धीरे आपका वजन बढ़ने लगता है, कि जिसको हम कहते हैं वेट गेन होना, वेट इंक्रीज होना। फिर इसके कारण ओबेसिटी भी देखने को मिलती है और स्पेशली सेंट्रल ओबेसिटी यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है कि जो आपका बॉडी का जो सेंट्रल पोर्शन है वहाँ पे जो है वो फैट जमा होने लगता है और एक सेंट्रल ओबेसिटी का भी एक सिम्टम यहाँ पे देखने को मिलता है। फिर पेशेंट को जो है वो फटीग जैसा फील होता है, वीकनेस जैसा फील होता है कि बॉडी की जो एलर्जी है वो काफ़ी कम है, ऐसा जो है वो आप फील करते हैं। फिर आठवां Symptoms देखें तो अब आपके पीरियड्स के साइकिल के ऊपर असर होता है कि इरेगुलर पीरियड्स जो है वो आपके होने लगते हैं और ये जो साइकिल है वो ट्वेंटी डेज़ या फिर फोर्टी फाइव डेज़ का हो जाता है कि कई बार पीरियड्स काफ़ी जल्दी आ जाते हैं ट्वेंटी डेज़ के साइकिल के अंदर और कई बार फोर्टी फाइव डेज़ होते हैं तब तक आपके पीरियड्स जो है वो स्टार्ट नहीं होते हैं। फिर उसी तरह से पीरियड मिस हो जाना, ये भी एक सिम्टम डेवलप होता है यहाँ पे। पीरियड्स काफ़ी ज़्यादा डिले होते हैं आपके और पीरियड्स में आप एक और चीज़ नोटिस करो तो ब्लीडिंग जो है वो बहुत ही कम होती है कि जिसको हम कहते हैं कि वेरी लाइट पीरियड्स। तो ये भी एक डेवलप होता है सिम्टम पीसीओडी के दौरान। ग्यारहवां Symptoms हम देखें तो एक्सेसिव बॉडी हेयर्स जो है वो देखने को मिलते हैं। चेहरे के आसपास भी आप देखो तो फेशियल हेयर ग्रोथ जो है वो देखने मिलती है कि ये जो लिप्स है आपके उसके ऊपर के साइड हेयर ग्रोथ होती है, एज वेल एज जो ये चिक्स का जो पोर्शन है वहाँ पे भी, जिसको हम कहते हैं फेशियल हेयर ग्रोथ होना। फिर सेक्स ड्राइव जो है आपके काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, कि जिसको हम कहते हैं कि लिबिडो जो है वो आपका डिक्रीज होने लगता है। उसके अलावा फोर्टीन वाला जो Symptoms हम देखें तो वो है ओवेरियन सिस्ट बनना, कि एक ओवरी पॉलीसिस्टिक है तो साथों साथ दूसरी ओवरी में भी इस तरह से सिस्ट बनना शुरू हो जाते हैं, या फिर दोनों ओवरीज के अंदर दोनों ओवरीज के अंदर सिस्ट बनते हैं, दोनों ओवरीज पॉलीसिस्टिक के अंदर कन्वर्ट होने लगती है। फिर पुरुषों की तरह जो है वो बाल्डनेस जो है वो आपके अंदर देखने को मिलती है, जो स्काल्प का जो भाग होता है वहाँ से हेयर फॉल होना जो है वो शुरू होते हैं। फिर अगर आप प्रेगनेंसी का ट्राई कर रहे हैं, मैरिड है, तो प्रेगनेंसी कंसीव करने में जो है वो काफ़ी डिफिकल्टी आती है और इनफर्टिलिटी रिलेटेड कई बार इश्यूज जो है वो देखने को मिलती है पीसीओडी के पेशेंट्स के अंदर। तो काफ़ी डिफिकल्टी होती है आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में। फिर अब समझते हैं अच्छे से उसके रीजंस के बारे में। तो पहला रीज़न ये बनता है हार्मोनल इम्बैलेंस, कि आपके शरीर के अंदर जो हार्मोन्स होते हैं, सेक्स हार्मोन्स होते हैं, और उनके रिलेटेड प्रॉब्लम होता है, या फिर दूसरे जो हार्मोन्स होते हैं बॉडी के, उनमें भी जब इम्बैलेंस हो जाता है तो उसके कारण भी पीसीओडी का प्रॉब्लम हो जाता है। फिर ओवैल्यूशन आपका अच्छे से नहीं हो पाता, कि जो प्रॉपर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसके दौरान प्रॉपरली एक ओवैल्यूशन होना चाहिए, पर वो अच्छे से नहीं होता, तो उसके कारण भी ये पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आपके शरीर के अंदर इंसुलिन का रेजिस्टेंस डेवलप हो गया है, तो ये भी एक रीजन बनता है, because आप देखो कि इंसुलिन रेजिस्टेंस के कारण मल्टीपल प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उसमें एक प्रॉब्लम है ये PCOS and type two diabetes. उसके अलावा भी आप बहुत सारे ये प्रॉब्लम्स देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमारा प्रॉब्लम है पीसीओडी या फिर PCOS, तो वो भी हो सकता है आपके शरीर के अंदर अगर इंसुलिन का रेजिस्टेंस है। फिर अगर आप पानी बहुत ज़्यादा कम पीते हैं तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है, because जो हमारी लाइफस्टाइल होती है इसके अकॉर्डिंग कई बार हम भूल जाते हैं पानी पीना। तो आपको ये खास ध्यान रखना चाहिए कि पानी जो आपको अच्छे से पीना है, दिन में एटलीस्ट तीन लीटर पानी आपको पर डे जो वो पीना चाहिए, कि जिससे इस तरह के प्रॉब्लम्स ना हो। फिर पांचवा एक रीज़न बनता है स्वेलिंग होना आपके ओवेरीज के अंदर या फिर आपके पेल्विक रीजन के अंदर, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये ओवेरी के अंदर सूजन है, फैलोपियन ट्यूब के अंदर सूजन है, यूटेरस जो होती है वहाँ पे सूजन है, तो ये भी एक रीज़न बनता है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज के लिए। फिर छठा रीज़न रहता है फैमिली हिस्ट्री या फिर जेनेटिक्स जो रहते हैं, कि अगर मदर को ये प्रॉब्लम था तो आगे जाके उनके बच्चों को भी ये प्रॉब्लम हो सकता है कि अगर वो बेबी गर्ल है तो ये भी एक रीज़न बनता है पीसीओडी के लिए। फिर सातवां रीज़न हम देखें यहाँ पे तो वो है हाइपोथायरॉयडिज्म, कि जो थायराइड ग्लैंड के जो हार्मोन्स होते हैं वो अच्छे से समझो कि सीक्रेट नहीं होते, कम मात्रा में सीक्रेट होते हैं, तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है।
फिर लाइफस्टाइल रिलेटेड फैक्टर्स हम देखें तो आपकी लाइफस्टाइल इस तरह से है कि जिसमें एक्सरसाइज बहुत ही कम है, ऐसी आप लाइफस्टाइल जी रहे हैं तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि डाइट के अंदर आप काफ़ी ज़्यादा फास्ट फूड लेते हैं, एक्सेसिव अमाउंट में फास्ट फूड यूज़ करते हैं, तो भी उसके कारण एक लाइफस्टाइल के कारण ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर स्ट्रेस है आपके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा, कि किसी भी तरह का स्ट्रेस है, कि चाहे आपका जॉब प्लेस के रिलेटेड स्ट्रेस है, पर्सनल लाइफ के रिलेटेड कोई स्ट्रेस है, या फिर किसी भी तरह का स्ट्रेस है लाइफ के अंदर, तो भी ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। Because stress के कारण हार्मोनल इम्बैलेंस होता है और हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण ये पीसीओडी का प्रॉब्लम आपको हो सकता है। ग्यारहवा Symptoms हम यहाँ रीज़न यहाँ पे हम देखें तो आपको जो वो अच्छे से नींद नहीं आती, कि लॉस ऑफ स्लीप, या फिर मेडिकल टर्म्स के अंदर हम इसको इंसोमनिया कहते हैं, कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार बजे फिर भी पेशेंट को जो वो नींद नहीं आ रही है, तो ये भी एक रीज़न बनता है पीसीओडी के लिए। तो अब बात करते हैं Diagnosis की। तो Diagnosis में सबसे पहले पेशेंट की मेडिकल हिस्ट्री चेक की जाती है। सेकंड जो है वो फिजिकल अपीयरेंस है, हार्मोनल एसे, टेस्टोस्टेरोन का टेस्ट किया जाता है और अल्ट्रासाउंड स्कैन से हम उसका रीज़न पता कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझिए मेडिकल हिस्ट्री के बारे में। तो रीज़न फाइंड करने के लिए पेशेंट का काउंसलिंग करना अच्छे से ज़रूरी है कि 10-15 मिनट आप उससे अच्छे से बात करते हैं, उसकी मेडिकल हिस्ट्री चेक करते हैं, तो आपको कुछ रीजंस वगैरह पता चलते हैं। सेकंड फिजिकल अपीयरेंस, कि जैसे अभी हमने अलग अलग Symptoms वगैरह डिस्कस किए, उनमें से कोई भी Symptoms जो वो पेशेंट को देखने को मिल रहा है तो उससे अब हम पता कंफर्म कर सकते हैं कि शायद उनको पीसीओडी हो सकता है। और आगे दूसरे टेस्ट किया जा सकते हैं, जैसे कि हार्मोनल ऐसे किया जाता है कि जिसके अंदर अलग अलग हार्मोन जैसे कि एफएसएच हार्मोन है, एलएच है, एस्ट्राडियोल है, प्रोलैक्टिन है, प्रोजेस्टेरोन है एंड एएमएच जैसे अलग अलग हार्मोन्स का लेवल चेक किया जाता है और उससे एक प्रॉपर ब्लड टेस्ट किया जाता है हार्मोनल एसे का, और जिससे हम एक प्रॉपर Diagnosis कर सकते हैं और कौन से हार्मोन का लेवल ज़्यादा है कम है उसके अकॉर्डिंग टू आगे Medicine जो है वो स्टार्ट की जा सकती है। चौथा है यहाँ पे जरूरी टेस्ट, वो है टेस्टोस्टेरोन का टेस्ट, जिसका नॉर्मल लेवल होता है 9 से लेकर 55 नैनोग्राम पर डेसीलीटर, कि उसकी मात्रा समझो कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई है तो उस वक्त भी कंफर्म हो सकता है कि पेशेंट को पीसीओडी जो है वो हो सकता है। और लास्ट में अल्ट्रासाउंड स्कैन करवाना बहुत ही ज़रूरी है, because उससे प्रॉपर पता चलता है कि ओवेरीज जो है उनके अंदर किस तरह से सिस्ट जो है वो बन रही है, कितनी सिस्ट वगैरह बनी हुई है, तो आपको प्रॉपर अल्ट्रासाउंड स्कैन कराना जरूर पड़ता है। अब बात करते हैं और ट्रीटमेंट की। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले ज़रूरी है कि स्ट्रेस को कम करना। तो स्ट्रेस को कम करने के लिए ज़रूरी है कि पेशेंट अच्छे से योगा करता है, मेडिटेशन करता है, तो उससे उसका स्ट्रेस लेवल कम होता है। उसके अलावा म्यूजिक थेरापी का भी यहाँ पे ऑप्शन बनता है। फिर आप अच्छे बुक्स वगैरह पढ़ते हैं तो उसके कारण भी आपका स्ट्रेस वगैरह कम होता है। तो आपको स्ट्रेस सबसे पहले मैनेज करना है और उसके लिए योगा और मेडिटेशन सबसे अच्छे ऑप्शन बनते हैं।
सेकंड हम देखें तो लाइफस्टाइल को चेंज करना यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी बनता है कि आप अच्छे से हेल्दी डाइट लो, आठ घंटे की आपको प्रॉपर नींद लेनी चाहिए, फिर आप एक्सरसाइज वगैरह भी प्रॉपर करते हैं और डाइट अच्छे से लेते हैं तो भी आपका जो है वो ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सकता है। फिर ज़रूरी है कि आपका वेट रिड्यूस करना, कि अगर आपका वेट इंक्रीज हो गया है पीसीओडी के कारण तो ज़रूरत है कि आपका वेट जो है वो अच्छे से मैनेज किया जाए, बॉडी वेट को जो है वो कम करना ज़रूरी है, तो ये खास आपको करना चाहिए। चौथा हम देखें तो सिनामोन वाटर आपको लेना है कि दिन में एक बार जो है वो सिनामोन वाटर के जैसे हम चाय बनाते हैं उसी तरह से आपको जो सिनामोन होता है उसका पाउडर बना लेना होता है और उसको पानी में उबलना होता है और उसके बाद जो उसका पानी तैयार होता है उसको लेना होता है कि वो भी एक काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है पीसीओडी को ठीक करने के लिए। तो ये जो है वो ज़रूर से ट्राई करना चाहिए पीसीओडी के पेशेंट को, कंपलसरी। अगर आप Medicine भले रहे हैं ले रहे पर साथ में ये सिनामन वाटर जो है वो ज़रूर से लेना चाहिए। फिर पांचवा ऑप्शन यहाँ पे बनता है कि आपकी बॉडी को डिटॉक्स करना भी ज़रूर रहता है, तो उसके लिए आप ग्रीन टी वगैरह ले सकते हैं कि जिससे वेट भी मैनेज करने में, वेट को भी लॉस करने में काफ़ी ज़्यादा मदद रहती है, तो आप ग्रीन टी लेना जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। छठा ऑप्शन बनता है अब Medicine का। तो अब समझते हैं अच्छे से कौन सी दवाइयाँ दी जाती है पीसीओडी के प्रॉब्लम के दौरान। तो सबसे पहले यहाँ पे ऑप्शन बनता है बर्थ कंट्रोल पिल्स का, कि जिसको एस्ट्रोजन या फिर प्रोजेस्टेरोन थेरापी के अंदर इंक्लूड किया जाता है कि ये जो हार्मोन्स होते हैं उनका इम्बैलेंस है आपके शरीर के अंदर, तो उसको फिर से नॉर्मलाइज करने के लिए आपके गायनेकोलॉजिस्ट जो है वो आपको प्रिस्क्राइब करते हैं बर्थ कंट्रोल पिल। फिर सेकंड ऑप्शन बनता है या फिर मेटफॉर्मिन का, because insulin का रेजिस्टेंस कई बार होता है इस तरह पेशेंट्स के अंदर, और मेटफॉर्मिन जो है वो काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज़ को ठीक करने के लिए। तो उसके टैबलेट जो है वो आपको गायनेकोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं कि एक टैबलेट जो आप दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार यूज़ करते हैं, कि यूजुअली जो 500 मिलीग्राम के सस्टेन रिलीज टैबलेट आते हैं उसको प्रिस्क्राइब की जाते हैं पीसीओडी के अंदर। और आपके यूजुअली दिन में एक या फिर दिन में दो टैबलेट जो वो लेना होता है, और खासकर ध्यान ये रखना होता है कि दो टैबलेट के बीच में एटलीस्ट आठ घंटे का टाइम इंटरवल रखना जरूरी बनता है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे है क्लोमिफिन साइट्रेट का, कि वो भी सेम एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार जो वो ली जाती है। और उसके जो टैबलेट्स होते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन की जिसको सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है वो मैन्युफैक्चर करती है क्लोमिफिन साइट्रेट के ये टैबलेट्स। फिर आगे वो ऑप्शन एक बनता है लेट्रोजोल का, कि यहाँ पे 2.5 मिलीग्राम के ये जो टैबलेट्स अवेलेबल हैं। तो ये जो है वो आपको गायनेकोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं कि जिसका डोज रहता है खासकर एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो पेशेंट यूज़ करते हैं।
आगे पांचवा ऑप्शन बनता है कैबरगोलिन, कि अगर प्रोलेक्टिन की मात्रा शरीर में काफ़ी ज़्यादा है और उसके कारण ये प्रॉब्लम हो रहा है तो उस वक्त प्रोलेक्टिन को कम करने के लिए कैबरगोलिन की जो टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है कि जिसकी स्ट्रेंथ होती है 0.5 मिलीग्राम और ये एक ही टैबलेट लेती होती है पर वीक। इसके कारण देखो ये पैकिंग के अंदर भी सिर्फ चार ही टैबलेट आपको दी गई है और एक टैबलेट जो है वो एक वीक के, इस तरह से चार वीक की चार टैबलेट्स जो है वो दी जाती है। और फिर आगे फिर से सेकंड कोर्स कंटिन्यू करना है ये वो आपके गायनेकोलॉजिस्ट टेस्ट वगैरह करने के बाद डिसाइड करते हैं। छठा ऑप्शन हम देखें होम्योपैथिक Medicine के अंदर, तो यहाँ पे ओवेरियन सिस्ट ड्रॉप्स देख रहे हैं ए नाइन्टी करके। तो ये ड्रॉप्स को लेना कैसे है वो मैं आपको अब समझाता हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको 50 ड्रॉप लेने होते हैं हाफ कप जितने पानी के अंदर, और दिन में चार बार उसको लेना होता है चार दिनों के लिए। जब आपकी ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है तो पहले चार दिन जो है वो चार दिनों के लिए आपको 50 जितने ड्रॉप्स लेने हैं दिन में चार बार, और वो चार दिन जैसे ही कंप्लीट होते हैं पांचवा दिन आता है तो उसके बाद आपको ड्रॉप्स कम कर देने हैं, 50 के बजाय आपको 30 ड्रॉप्स लेने हैं सेम हाफ कप जितने पानी के अंदर, और वो जो है वो दिन में तीन बार जो है वो लेने होते हैं। तो ये करने से काफ़ी आपको फ़ायदा होता है कि आप समझे कि एलोपैथिक Medicine तो ले रहे हैं पर साथ में ये मेडिकेशंस भी पेशेंट यूज़ कर सकते हैं जिसको कारण उनको काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है। सातवां ऑप्शन यहाँ पे बनता है एस बी एल के अंदर कि ओवेरिनम थर्टी सी एच करके ये जो ड्रॉप्स आते हैं, तो ये ड्रॉप्स कैसे लेने हैं वो मैं अब आपको बता दूँ। तो यहाँ पे आप देखो कि आपको क्या करना है कि पाँच जितने ड्रॉप्स लेने हैं हाफ कप जितने पानी के अंदर, और उसको दिन में तीन बार जो लेना होता है। और ख़ास ध्यान ये रखना है कि खाना खाने के तीस, पंद्रह या तीस मिनट पहले या पंद्रह या तीस मिनट बाद ही आपको ये ड्रॉप्स जो है वो लेने होते हैं। आठवां ऑप्शन हम देखें तो एम टू टॉन सिरप का, कि ये जो चरक फार्मा जो है हर्बल आयुर्वेदिक कंपनी है उसका ये काफ़ी एक पॉपुलर प्रोडक्ट है एम टू टॉन सिरप। तो वो भी आप ले सकते हैं कि पाँच या दस एम एल जितना दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। और अगर आप सिरप नहीं ले पाते तो उसके टैबलेट्स के भी आपके लिए ऑप्शंस बनते हैं, तो एक टैबलेट दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जो है वो पेशेंट ले सकता है कि एक आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन के जिसके कारण उसके कोई भी कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं होते। दसवां ऑप्शन बनता है हिमालय के अंदर कि हिमालय ईवी केयर करके सिरप आती है, वो भी काफ़ी यूजफुल साबित होती है, आयुर्वेदिक रेमेडी है ये आपके लिए पीसीओडी को ट्रीट करने के लिए। और अगर आप उसका सिरप नहीं ले पाते तो सेम उसके टैबलेट्स के भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। टैबलेट्स में ईवी केयर फोर्ट करके टैबलेट्स आते हैं कि जो आप स्पेशली एक टैबलेट जो है वो दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। और उसी में दूसरा ऑप्शन बनता है हिमालय ईवी केयर कैप्सूल्स का, कि जो थर्टी कैप्सूल्स आते हैं एक पैकिंग के अंदर, बॉटल के अंदर, और एक कैप्सूल जो है वो दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार जो है वो पेशेंट ले सकता है।
फिर अगर Medicine से ठीक नहीं होता, फिर आपके पास आखिरी ऑप्शन बनता है सर्जरी का। तो जो सर्जरी की जाती है उसका नाम बनता है लैप्रोस्कोपिक ओवेरियन ड्रिलिंग की, जिसको शॉर्ट में एल ओ डी कहा जाता है। तो ये परफॉर्म किया जाता है लास्ट में कि अगर Medicine से भी आपका पीसीओडी ठीक नहीं होता तो लास्ट में ये ऑप्शंस को सिलेक्ट किया जा सकता है। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है अलग अलग दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप Medicine कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.